Hello friends, welcome back to Khilonna toy shop. आज मैं लाया हूँ एक नई board game spellex crossword. आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि spellex crossword game कैसे खेलते हैं और आपके मन में बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे होंगे कि इसमें स्कोरिंग कैसे की जाती है, इसको शुरू कहाँ से करें और जैसे कि इसके रूल्स और रेगुलेशंस कौन से। तो आज मैं ये सारा वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। जैसे कि आप आपको ओपन करोगे तो आपको सबसे पहले यहाँ पे एक बोर्ड मिलेगा spellex crossword का, कुछ इस तरह का। उसके साथ आपको यहाँ पे फोर रैक्स मिलने वाले हैं जिसमें हम स्कोरिंग और पीसीस रखेंगे। और ये रहे यहाँ पे पीसीस, हम इन पीसीस के साथ खेलने वाले हैं। तो सबसे पहले हम इस board game को फोर प्लेयर्स के साथ खेल सकते हैं, पर इस गेम में मैं आपको टू प्लेयर्स का गेम प्ले दिखाऊंगा। तो सबसे पहले हम इसको अरेंज कर देते हैं। ये गेम में एक्चुअली हमको क्या करना है, ये गेम एक वर्ड फॉर्मिंग गेम है और हमको यहाँ पे वर्ड्स फॉर्म करने हैं। तो वर्ड्स फॉर्म करने के लिए सबसे पहले आपको हर प्लेयर्स को रैक्स बांट देने हैं। इस वीडियो में मैं आपको टू प्लेयर्स की गेम प्ले दिखा रहा हूँ। तो मैंने दोनों रैक्स बांट दिए थे और जो जितने भी प्लेयर्स खेल रहे हैं उन लोगों को यहाँ पे उल्टे हुए पीसीस में से कोई भी सेवन पीसीस ले लेने हैं। सबसे पहले आपको सारे पीसीस उल्टे कर देने हैं बिना किसी को दिखाए हुए, और फिर हर एक प्लेयर कोई भी सेवन पीसेस ले लेंगे और अपने रैक में इस तरह रखेंगे जिससे कोई एक दूसरे के पीसेस ना देख पाए। तो मैंने यहाँ पे इतने लेटर्स ले लिए हैं, टोटल सेवन पीसेस है। तो अब हमको एक वर्ड फॉर्म करना है। वर्ड वही फॉर्म करेगा जिसके पास एकदम स्मॉलेस्ट, सबसे स्मॉलेस्ट लेटर होगा। तो मेरे पास यहाँ पे ए लेटर है जो सबसे स्मॉलेस्ट है। तो सबसे पहले मैं शुरू करूँगा इस गेम प्ले को। तो यहाँ पे मेरे पास बन रहा है एप्पल वर्ड। तो मैं यहाँ पे एप्पल वर्ड को यहाँ पे रखूँगा। आपको बीच से ये वर्ड फॉर्मिंग का शुरू करना है। आप यहाँ से फॉर्म करना शुरू कर सकते हो या फिर आप यहाँ से भी इस लाइन से कहीं से भी शुरू कर सकते हो। पर इस बात का ध्यान रखना कि यहाँ से वो पार होना चाहिए, इस यही स्टार होगा या सेंटर होगा आपके बोर्ड में, वहाँ से पार होना चाहिए। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ऐसे एप्पल बना दूंगा। मैंने यहाँ पे एप्पल बना दिया है। तो मैंने टोटल यहाँ पे फाइव पीसेस रखे हैं। अब मुझे बिना देखे यहाँ से मुझे और फाइव पीसेस लेने होंगे। तो मैंने यहाँ पे टोटल फाइव पीसेस रख लिए हैं। अब मैं इसको यहाँ पे अरेंज कर दूंगा अपने रैक में।
तो यहाँ पे मेरे पास एक ब्लैंक पीस आ गया। अब इसका कैसे यूज़ है वो मैं अपनी बारी में बताऊंगा। तो अब क्या करना है आपको, अब दूसरा वर्ड यहाँ पे कहीं पे भी फॉर्म नहीं करना है कोई भी बोर्ड में। तो इसके बाद जिसके भी प्लेयर की बारी होगी वो इस वर्ड से कनेक्ट हुआ दूसरा वर्ड बनाएगा। जैसे कि अब सामने वाले की बारी है तो उसने यहाँ पे डबल जी रखा है जिसे एग बन गया। अब उसने क्या किया, मेरा जो पहला वर्ड था एप्पल, उससे उन्हें उसने दूसरा वर्ड कनेक्ट किया जो है एग, दो जी रख के। अब जैसे कि उसने डबल लेटर्स रखे थे यहाँ पे एक और दो, तो उसने यहाँ पे टू पीसेस उठा लिए हैं। अब यहाँ पे मेरी बारी है, तो अब मुझे ये सोचना है कि मैं कौन सा वर्ड बनाऊँ। तो हमारे पास एक ब्लैंक पीस भी है और यहाँ पे इस गेम में टोटल दो ब्लैंक पीस मिलेंगे आपको। अब यहाँ पे साइड में देख सकते हो कौन सा लेटर कितने पीसेस के साथ आया है और यहाँ पे लिखा है कि ब्लैंक पीस टू पीसेस के साथ आया है। तो अभी मेरे पास यहाँ पे ब्लैंक पीस है, तो मैं क्या करूँगा, इसको यहाँ पे रखूँगा जिससे यहाँ पे गोट बन गया। अब यहाँ पे इस ब्लैंक पीस, इस ब्लैंक पीस का क्या ये होता है कि यहाँ पे वो किसी भी लेटर की जगह ले सकता है। अब जैसे कि ये मेरे पास यहाँ पे ओ नहीं था तो मैंने ओ के जगह यहाँ पे एक ब्लैंक पीस रख डाला, तो ये ओ बन गया। पर इसका जो स्कोरिंग होगा वो नहीं काउंट होगा। और ये स्कोरिंग कैसे करते हैं मैं आपको आगे समझा दूंगा। तो ये ब्लैंक पीस, ये ब्लैंक पीस का नियम है कि हम कोई भी लेटर की जगह इसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे ओ से किया तो मैंने एग वर्ड को गोट से कनेक्ट कर दिया। तो अब मैंने यहाँ पे थ्री लेटर्स रखे हैं, तो मैं वापस से कोई भी थ्री यहाँ से ले लूँगा। अब सामने वाले की बारी है। अब यहाँ पे इसने जैसे कि दो लेटर्स रखे ओ और टी, जिससे एप्पल से एक और वर्ड कनेक्ट हो गया पॉट। तो जैसे कि इसने दो रखे, इसने वापस से दो यहाँ से ले लिए बिना देखे। तो अब यहाँ हम यहाँ पे अभी बात करेंगे कि इसको हम स्कोर कैसे करेंगे। आप यहाँ से ऐसे कोई भी वर्ड कनेक्ट करके बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसको स्कोरिंग कैसे करेंगे। स्कोरिंग में यहाँ पे आपको हर एक लेटर के नीचे नंबर्स दिए होंगे, तो आपको इन सारे नंबर्स को ऐड करना है। जैसे कि पहला मैंने बनाया था यहाँ पे एप्पल, तो एप्पल का यहाँ पे हम यहाँ पे प्लस करेंगे one plus three, four plus three seven plus one eight plus one nine, तो यहाँ पे मेरा नाइन हो गया। तो यहाँ पे जो यहाँ पे स्कोरिंग टाइल है हम यहाँ पे ऐसे नाइन तक ले जाएंगे, तो मेरा यहाँ पे नाइन हो गया। ये यूनिट डिजिट है, टेंस डिजिट है, और यहाँ पे आप जैसे रूल्स करना चाहते हो आप वैसे यहाँ पे रूल बना सकते हो कि इसको कैसे काउंट करना है, या फिर बाजू में आप नोट पेन लेके बैठ सकते हो कि इसको कैसे कैसे काउंट करना है। तो यहाँ पे मेरे टोटल नाइन पॉइंट्स हुए थे। फिर इसने यहाँ पे बनाया तो ये पूरा वर्ड का नंबर्स काउंट करना है, तो उसके फाइव पॉइंट्स हुए। जैसे कि मैंने आपको बोला था इस ब्लैंक पीस का स्कोरिंग काउंट नहीं होगा तो यहाँ पे हम जी ओ ई टी में से ओ जो ब्लैंक पीस है उसका स्कोर नहीं काउंट होगा, जो यहाँ पे है two plus one three plus one four, तो मेरा नाइन प्लस फोर थर्टीन हो जाएगा। अब इसने यहाँ पे ओ और टी था तो वन प्लस वन टू हो गया उसका। अब यहाँ पे जो नीचे लेटर्स दिए है वो देख लेते हैं। ये मैंने जो स्कोर काउंट किया वो गलत है, वो मैं आपको बताऊंगा क्योंकि यहाँ पे नीचे लिखा है हर पीसेस के नीचे। जैसे कि आप देखो कि यहाँ पे हमने जहाँ पे पास किया था ना, तो ये पहला वेटर, पहला वर्ड का जो होगा ना स्कोर, उसको हम डबल कर डालेंगे। जैसा कि मेरा 19 आया था तो 19 का डबल हो गया, अरे सॉरी 9 आया था तो 9 का डबल हो गया 18। तो यहाँ पे हमारे पहले वर्ड के 18 पॉइंट्स हो गए। यहाँ पे डबल लेटर स्कोर है, मतलब यहाँ पे जो भी लेटर पास होगा ना इससे उसका लेटर का स्कोर डबल हो जाएगा। जैसा कि हम देखते हैं यहाँ पे कहीं ये रहा, यहाँ पे ट्रिपल लेटर स्कोर है, मतलब इस लेटर का स्कोर 2 है तो इसका स्कोर ट्रिपल हो जाएगा जो है 6। तो इस लेटर को हम 6 में काउंट करेंगे। वैसे यहाँ पे डबल लेटर स्कोर है उसमें हम उस लेटर का स्कोर डबल कर डालेंगे। और जैसे कि एक ही वर्ड में 2-3 बार ऐसे बॉक्सेस आए जिसमें triple letter score double letter score है, तो आप कर सकते हो। तो अब हम बात करेंगे इनकी रूल्स एंड रेगुलेशंस की। तो आपको यहाँ पे वर्ड फॉर्म करना है, एक बार में आप एक ही वर्ड फॉर्म कर सकते हो। और मैंने आपको स्कोरिंग बताया, आप यहाँ पे स्कोर कर सकते हो ये unit digit, tens digit, hundred digit को लेकर, या फिर यहाँ पे 9, 10, 11, 12, 13, 14 का लेकर, या फिर आप एक नोट पेन लो, वहाँ पे आप स्कोरिंग करो, एक लेटर के इतने पॉइंट्स है, आप वैसे कर सकते हो। और हाँ, अगर सामने वाले प्लेयर ने कोई एक ऐसा वर्ड रख लिया जो आपको नहीं पता है, तो आप क्या करोगे, आप उससे पूछोगे क्या तुम श्योर हो कि ये लेटर, ये वर्ड है रियल में, तो वो बोलेगा हाँ। तो आपको डिक्शनरी चेक करनी है, आप कहीं पे भी चेक करो कि वो वर्ड है या नहीं। अगर होगा तो वो आप गिना सकते हो, और या फिर नहीं होगा तो आप उससे बोलो, आप उसकी एक टर्न कैंसिल हो जाएगी। आप डिक्शनरी चैलेंज कर सकते हो, डिक्शनरी में से कोई भी वर्ड लो, उससे बनाओ और सामने वाले प्लेयर को चैलेंज करो ये वर्ड होगा या नहीं। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे स्कोरिंग कैसे होती है, तो आपको स्कोरिंग टोटल 200 टू 300 पॉइंट्स कर सकते हो। आपको शॉर्ट टाइम खेलना है तो आप अपने हिसाब से पॉइंट्स को सेट कर सकते हो कि इतने पॉइंट्स तक रखेंगे और इतने पॉइंट्स तक हम खेलेंगे, देखते हैं कौन जीतता है। तो आप यहाँ पे टारगेट चूज़ करो पॉइंट्स का, जो है 80 पॉइंट्स, 90 पॉइंट्स, 50 पॉइंट्स अपने टाइम के हिसाब से। और वैकेशन चल रहा है तो आप ज़्यादा पॉइंट्स के भी रख सकते हो, जैसे कि 150 पॉइंट्स या 200 पॉइंट्स। तो ये गेम ऐसे ही कंटिन्यू होती है। और आपको यहाँ इस गेम में कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट में बताइए, तो मैं उसको सॉल्व कर दूंगा। और आपको और ऐसी बोर्ड गेम्स पता है और चाहते हैं कि हम ऐसी और गेम प्लेस लाएँ तो वो भी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अभी तक हमने ये, आपने ये वाली लेफ्ट प्लेलिस्ट चेक नहीं की जिसमें और बहुत सारे न्यू 2021 के गेम्स हैं, तो अभी चाहिए और क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए न्यू वीडियोस के लिए। और अभी के लिए बाय।